का मेरे पास मैसेज आ रहा है कि अरे सर एडमिट कार्ड आ गया, मैं क्या चलूँ अब, मैं मैं एक सब्जेक्ट पढ़ रहा हूँ, मैं दूसरा भूल रहा हूँ, मैं दूसरा पढ़ रहा हूँ, तीसरा भूल रहा हूँ, मैं क्या चलूँ, मैं एग्जाम ना दूँ, क्या क्या करना चाहिए मुझको। कोई चीज़ बोलेंगे तो आप बुरा मान जाओगे फिर। भाई देखो सिंपल बात यह है कि आप जो है लड़ाई से पहले ही आगे मार रहे हो, पहले ही अग मारे, पेपर ही नहीं देने जाएंगे, ना देने जाओ भाई, कोई बात नहीं, एग्जाम छोड़ दो, तैयारी वारी कोई जो है नॉर्मल सी चपरासी वपरासी की पोस्ट पकड़ के कर लो फिर, और क्या जीवन पर। भाई देखो सिंपल बात है जीवन की, जीवन में कुछ बड़ा चाहिए तो मेहनत भी बड़ी लगती है। ये बिल्कुल आ, मतलब हमेशा से आदिकाल से चला आ रहा है ये सत्य। जो जो लोग भी योद्धा बने हैं कभी ना कभी असफल हुए हैं, लेकिन वो फाइनली योद्धा बने हैं। जीतने से पहले ही ये डर है कि भाई क्या कर पाऊंगा मैं वहां पे, इससे बढ़िया जाओ ही ना, क्या एसडीएम बनेगा यार तू। ऐसे लोगों से मेरा सिर्फ यही कहना है कि भाई प्लीज़ डरिए मत, सबकी हालत यही है, सबकी हालत पतली है और सबकी एक ही कंडीशन है। जो आप लोगों में से टॉप करने वाले हैं, वन टू थ्री रैंक जो भी लाएंगे, उनकी भी यही हालत है इस समय जो आपकी है। चाहे एवरेज परफॉर्मेंस वाला हो चाहे टॉपर वाला हो, सब इस समय जब एग्जाम आने वाला होता है ना, आठ दस दिन पहले एग्जाम प्रेशर होता है। एक एग्जाम वाली भी बीमारी है, इसके लिए भी कोई डॉक्टर जरूर होना चाहिए जो इनका भी इलाज करें। कई लोग को सब आता हुआ भी जो है हार मानने ले रहे हैं कि अरे नहीं नहीं मैं नहीं जाऊंगा, आ गया एडमिट कार्ड, अरे ठल मेले ठना। अरे जाओ तो यार, दो तो जाके एग्जाम, कुछ नहीं हुआ तो एक एक्सपीरियंस हो जाएगा यार। भाई पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, अटेम्प्ट इसमें नहीं काउंट होते हैं, कितने बार बताया जाएगा आपसे। जाइए लड़िए, अपने जीवन का स्ट्रगल आपको खुद करना पड़ेगा, जीवन में बड़ा बनना है तो। समझ रहे हो? अगर कॉमन मैन बन के पैदा हुए हो या फिर गरीब बन के अगर आप पैदा हुए हो, वो गलती आपकी नहीं थी। मरना मत ये गरीब बन के, मेहनत करो, जब तक जीवन मिला है तब तक संघर्ष करो, लगातार जो है लगे रहिए, सब बढ़िया होगा। अगर आपने पूरी शिद्दत से मेहनत करी है तो सिलेक्ट जरूर होगे। मैं आपको बताता हूं, जैसे लेखपाल का रिजल्ट आया अभी, कई सारे लोगों का मैंने देखा नहीं हो पा रहे थे तीन चार साल में, अब हो रहे हैं तो लगातार हो रहे हैं। पीसीएस 2021 का जब फाइनल रिजल्ट आया, अभय जी थे, डिप्टी जेलर बने, पहले उनका नहीं हो रहा था तीन चार साल, फिर हुआ तो उसमें भी हुआ, लोअर में भी हुआ, लगातार सफलताएं मिल रही हैं। कई सारे लोग हैं अभी, एक कुशाग्र जी हैं, उनका लेखपाल में भी हुआ है डीवी के लिए, फिर उसके एसएससी का भी रिजल्ट आने वाला है, कई सारे रिजल्ट आने वाले हैं। ऐसे ये एक आध नाम है सिर्फ, ऐसे बहुत सारे लोग ऑलरेडी समाज में मौजूद हैं, उन लोगों से सीखिए, पेपर जरूर देने चाहिए, मेरी एडवाइस है ये। और लड़ाई है वहां पे, कंपटीशन है, अरे तैयारी करके जाओ ना, पहले ही आगे मार रहे हो, चलो जाओ पढ़ो जाके चुपचाप, चलो बस हो गया बस।